मेरे पिताश्री दोनाचार्य का वद्ध करने वाले बांडवों तुम्हारी सुख के निद्रा को चिर निद्रा में परिवर्तित करदूंगा मैं आश्वा आमा यह तो पांडव प्रतित नहीं होते हैं परंदू यह कैसे हो सकता है यह शिविर तो पांडवों का ही है ये तो पांडवों के राजकुमार है दुरापति के पुत्र अच्छा हुआ पांडवों के कुल का नाश हो गया जिस प्रकार मैं मेरे प्रिया जनों की आग में जुलस रहा हूँ उसी प्रकार पांडव भी उसी आग में चलेंगे पांडवों के वंशनाश की संतुष्टी लिए क्रूर अश्वत्थामा दुर्योधन को अपने पराक्रम की शुब सूचना देने जा पहुचा ये क्या किया तुमने अश्वत्थामा बालकों का वद्ध ऐसा ग्रिदत कारी है संसार का सबसे बड़ा पात किया है तुमने यदि ये सोचकर तुम प्रसंद हो रहे हो कि तुमने पांडवों के वंश का नाश कर दिया है तो कदाचित तुम ये भूल रहे हो कि अरजुन की पुत्र वदू उत्तरा उसके गर्ब में अभी मन्यों की संतौन पल रही है मैं ये भी समझ रहा हूं तुम्हारे इस जगन्य क्रिट्ट के लिए ना तो प्रिष्ण तुम्हें ख्षमा करेंगे और ना पांडा इससे पूर्व की क्रिष्ण तुम्हें धूड़ते हुए यहां आ जाएं मेरे में तुम तुम जाकर किसी कुप्तिस्थान पर चुप ख्रश्ण पर अश्वत्तामा मैं स्वैम अपने हाथों से तेरी जिवा उखालूंगा नहीं महाबरी उस तुष्ट कुमार कर आप उसे चीर शांती प्रदान करना चाहते उसे मृत्य उसे भी भयानक दंड मिलना चाहिए चीर शांती नहीं उसे चीर काल तक अशांती मिल्ल जाहिए जब तक उससे भिशन दंड नहीं मिल जाता मैं अपने पुत्रों के अस्यों को विसर्जित नहीं होने दूँगी यही बैठी रहोंगी मैं बचन देता हूँ पांचाली उसके कुकृत्त के लिए उसे भीशन दंड दूँगा मैं उसे दंडित किये बिना मैं नहीं लोटूँगा इस महा अधर्म का भयानक परिणाम भोगना होगा उसको कर्मी को और तब द्रौपदी के प्रण को पूर्ण करने के लिए श्री कृष्ण एक बार पुनह अर्जुन के सारती बने और देव शिल्पी विश्व कर्मा द्वारा निर्मित रथ पर धनन जय को लेकर अश्वत थामा को दंड देने के लिए निकल पले महाबली भीम भी प्रतिशोद की ददत्ती अगनी को रिदय में लिये हुए उनके साथ दोड पड़े ये रत की द्वानी अर्जु क्रिश्ण के साथ और भीम भी पर्जुन बोरा अश्वत थामा तुम्हारे इस जगन्य कृत्त के लिए ना तुक प्रिश्ण तुम्हे ख्षमा करेंगे और ना पांडा भाग कर कहा जाओगे अश्वत थामा जो जगन्य कृत्ते तुमने किया है उसका दंड तुम्हे भुगतना ही होगा कहा भाग कर जा रहा है अश्वत थामा तेरा कॉल तेरे सामने खड़ा है ये क्या कर रहा है अश्वत थामे अर्जुन अश्वत थामा ने ब्रह्मास्तर का आहवान किया है अर्जुन भीम तुम मेरा अंत नहीं कर सकते अंत तुम पांडवों का होगा ये क्या अनर्थ कर दिया है श्वत थामा ने इस्वर वेद रियासी युद कोशल का दुरू प्योग कर रहा है श्वत थामा हाँ दिवर्शी ये पाप पर पाप कर रहा है अर्चन अब क्या करोगे तुम माधव ब्रह्मास्तर को केवल ब्रह्मास्तर से ही काटा जा सकता है किन तो अर्चन नहीं माधव इसके अतिरिक्त और कोई विकल्प नहीं है अश्वाथामा धनुर विद्या के माह गुरू दोणाचार्य के पुत्र होकर भी तुम ये कैसे भूल गए कि भ्रमास्तर का प्रयोग इस प्रकार नहीं किया जाता सहस्त्रों निर्दोष दीवधारी के साथ ही तुम भी मिढ जाओगे अश्वाथामा अश्वाथामा अपना ब्रह्मास्तर वापस लो अभी और इसी क्षण वापस लो अभी और इसी क्षण वापस लो ब्रह्मास्तर अर्जुन उचित है माधव मैं वेद्व्यास तुम्हें आज्या देता हूँ अश्वाथामा कि तुम इसी क्षण अपना ब्रह्मास्तर वापस लो मेरे पिताश्री ने मुझे अपूर्ण ज्ञान ही प्रदान किया है मैं ब्रह्मास्तर का संधान तो कर सकता हूँ किन्तु इसे वापस लेने के विद्या मुझे नहीं आती अब मैं यदि इसे लोटाना भी चाहूँ तो भी मैं इसे लोटा नहीं सकता जब दमास्तर को वापस नहीं लोटा सकते तो तुम्हें इसका संधान भी नहीं करना चाहे था शुठामा यदि तुम इसे लोटा नहीं सकते हो तो किसी ऐसे स्थान की ओर मोड़ दो जो निर्जन हो जहां पर कम से कम हानी हो उचित है मैं इसकी दिशावश्य ही मोड़ सकता हूँ यदि ये सोच कर तुम प्रसंद हो रहे हो कि तुमने पांडवों के वंश का नाश कर दिया है तो कदाचित तुम ये भूल रहे हो कि अरजुन की पुत्र वदू उत्तरा उसके गर्भ में अभी मन्यू की संताहन पल रही है प्रम्भास्त्र चलाया है तो पांडव कुल की आगामी पीढ़ी का नाश तो करी सकता हूँ मैं इससे तुम अपनी नीशता नहीं त्यागोगे अश्वत्धामा श्री कृष्ण को बूध हो गया था कि अश्वत्धामा ने ब्रह्मास्त्र को अभिमन्यू पत्नी उत्तरा के गर्भ की और परिवर्थित कर दिया था जिससे उनका कोप अपने चरम पर पहुंच गया अश्वत्धामा तुम क्या सोचते हो पांड़ों के कुल के वंच का नाश कर दो कि तुम मैं कृष्ण तुम्हें बताता हूँ उत्तरा का वही पुत्र जिसका नाश करने के लिए तुमने अपने ब्रह्मास्त्र की दिशा परिवर्थित की है भविश्य में वो एक महान राजा बनेगा और तुम अधम अश्वत्धामा प्रून हत्या जैसे नीच क्रिस्टे के लिए मैं तुम्हें श्राफ देता हूँ कि तुम्हारी समस्दे अनेक रोगों एवं महा पीड़ा दायक घावों से बढ़ जाएगी दुर्दंद युक्त हो जाएगी तुम्हारी दे कोई निकट नहीं आएगा तुम्हारे मृत्यू के लिए तुम गिर्गडाओगे किन्तु मृत्यू भी तुमसे दूर रहेगी कल्यू के अंत तक तुम अपनी इस च्राफित दे का बोज उठाते हुए बठकते रहोगे अश्वतामा बठकते रहोगे अर्जुन इस दूष्ट के मस्तिश्क से दिव्य मनी चीन लो अश्वत्थामा के मस्तिश्क से उसकी दिव्य उजा का स्रोत उसकी मनी निकाल कर उसे कल्यूद के अंत तक पश्चा ताप करने के लिए छोड़ गया गया अश्वत्थामा की दिव्य मनी देखकर द्रोपदी के संतप्त रिदय को शान्ती मिल गई किन्तु जैसे ही श्री कृष्ण लोटने को हुए अभिमन्यू पत्नी उत्तरा सहायता की गुहार लगाती हुई श्री कृष्ण के सम्मुख आखडी हुई अचा कीजैं चांडी हो इसुद्फश के च्राइब मस्टर मेरी जन्तान के फ्राण हरना चाथा cuma प्रुक्षैर कीजैं अगड़को श्रक्रेलिजी हुए थोतल सहायता यह यह सद्वा सूल की जिए अश्वा थामाद्वाटा चोड़ा और हुआ जो उसने पांडव कुल की अगामी पीडी का विनाश करने के लिए अभी मंत्रित करके छोड़ा था इससे रक्षा कीजे प्रभू श्री कृष्ट आप तो परप्रम्मस्वर हूप हैं अब सब कुछ कर सकते हैं प्रभू प्रभू झाओ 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 पुत्रा अब तुम्हारा पुत्र सुरक्षित है उसके जन्म के पूर्वी उसके इतनी बड़ी परीक्षा हुई आता है तुम्हारे पुत्र का नाम परीक्षित होगा जो भविष्य में एक महान नरेश बनेगा प्रभू आपकी इस महान कृपा के लिए मैं ही नहीं संपूर्ण पांडव कुल आपका सदा भारी रहेगा प्रभू सब परीक्षित के सवभग्य को जानकर प्रसन्न थे किन्तु परास्त हुए कौरवों की माता गान्धारी के वहां पहुंचते ही उनकी प्रसन्नता धूमिल पड़ गई एक दुख्यारी मा की कोक उजाड़ कर तुम सब आनन्ध मना रहे हो मैं देख नहीं सकती किन्तु आभास कर सकती हूँ आभास कर सकती हूँ तुम्हारी प्रसन्ता का मैं सत्त कह रही हूँ न देख की नंदन केशव तुम्हारे असमित हासे का अभी अभास हो रहा है मुझे यदि मेरी विश्नु भत्ती सच्ची है यदि अभी मेरी पत्नी वरता पत्नी का धर्म द्रिड है मैं अभागी मा तुम्हें ये शाब देती हूँ क्रिश्ट जिस तरह तुमने को और वो और पांडवो को आपस में यूद करवा कर मेरे वंश का सर्वनाश किया है उसी प्रकास समझ स्यदू वंशी भी आपस में लड़कर वंश नाश का कारण बनेंगे और तुम्हारी द्वार करने तुभी भी सागर के गट में जाकर समा जाएगी आपका दिया हुआ चाफ अवश्य फलित होगा नियती ने यही निर्धारित किया है अभी हम सब को इन वीरों का विदिवत अंतिम संस्कार करना है जिससे ये मोक्ष की और प्रवृत हो सके तत्पस्चाद धर्मराज युदिष्ठिर हस्तिनापुर के राज सिंधासन पर आरूड हुए श्री कृष्ण ने भी द्वारिका को प्रस्थान किया देवी रुक्मिनी की उपस्थिती के कारण संसार के समस्थ सुख द्वारिका में उपलब्द थे किन्तु माता गांधहरी के श्राप ने अपना प्रभाव दिखाया और एक दिन यदुबंशी आपस में ही लड़कर मृत्य के मुख में समा गए द्वापर युग के अंत के संकेत मिलते ही श्री कृष्ण ने भी जीवन से निर्वान का निश्चय कर लिया प्रभू मेरा हिर्दय अकस्माथी प्रभू के लिए व्याकुल क्यों हो रहा है मेरिक आज का आखेट प्राप्थ हो गया मुझे यह क्या हो रहा है कभी प्रभू के लिए व्याकुल हो रहा है तो कभी बाली भया की मृत्यू का द्रिश इन नेत्रों के समक्ष घुम रहा है तो वहाँ चुपा बैठा है मेरे के कुछ तो है जो मेरे हिर्दय को व्यथित कर रहा है लक्ष पर लगा है मेरा प्रभू आप ये क्या हो गया मुझसे प्रभू मेरे ही तीर ने आपको ये कुक्रित कैसे हो गया मुझसे प्रभू क्यमा कर दीजिए मुझ पापी को ग्यात ना था कि आप है यहाँ इसलिए ऐसा घटित हुआ ये आप क्या कह रहे हैं प्रभू कैसा वर्दान दिया था आपने पुत्र कि तुम पूर्व जन्म में बाली थे जिस प्रकार उस समय कर मैंने चुपकर तुम्हारा बत किया था उसी प्रकार मेरा निर्वान भी निश्चित था नहीं प्रभू नहीं मैं स्वयम को ख्यामा नहीं कर पाऊंगा शांगती को धारन करो पुत्र जो जैसा करता है उसे कभी ना कभी उसका फ्र अवस्य भूगना पड़ता है कि यह कि मेरी नियती थी त्रेता युग में श्री राम ने हनुमान को जो वचन दिया था उसे उन्होंने द्वापर युग में श्री कृष्णावतार में पूर्ण किया और पृत्वी से निर्वान करने से पूर्व उन्होंने हनुमान को अपने अंतिम दर्शन दिये प्रभू मेरे प्रभू प्रभू ये कैसी विडम बना है मेरे भाग्य की पहले प्रभू श्री राम निर्वान कर गए और अब आप भी मुझे इस भूलोक में छोड़ कर जा रहे हैं हनुमान तुम तु भाग्यवान हो जो तुम मेरे दोनों अफ्तारों के साक्षी बने और इसके पश्चाथ जब कल्यूग में मैं पुने अफ्तार धारन करूँगा तब भी तुम उपस्तित होगे क्या ये हर्ष का विशे नहीं है तुमारे लिए यही सोच कर अपने चिरंजिवी होने के वर्दान पर मैं संतोश कर लेता हूँ प्रभू अन्यथा मेरा हिर्दे ही जानता है कि अपने प्रभू को अपने इन नेत्रों के समक्ष निर्वान करते हुए देखना कितना हिर्दे विदारक होता है मैं तुम्हारी पीड़ा समझता हूँ हनुमान किंतु तुम्हारे कांदों पर बहुत बड़ा दायत्व है धर्म एवं धर्म पत्के मार्गियों की रक्षा करने का उत्तरदायत्म निभाना है तुम्हें कल्यूग अब निकट ही है जिसमें अधर्म का सामराज्य है अपने चरम पर होगा हनुमान शीघरी पांडव कुमार परिक्षित राज्य विशेक होने वाला है तुम्हें जाकर उन्हें आशिर्वात देना होगा और उन्हें उनकी शक्ति और युद्ध कौशल से परिचित कराना होगा जिससे कल्युक समय से पूर्वी आकर पूनते अपना प्रभाव ना पहला सके श्रिष्टी के संतुलन को विगटित ना कर सके आपकी आज्या शिरोधार्य है प्रभू प्रणाम प्रभू तुम्हारी और तुम्हारे भक्तों की सदा जै हो हनुमान ये गाता है धर्म के सम्मान की सब सुधि जन देखे लीला श्री हनुमान की इश्वत लीला अनन्त है जो भी इस धर्ती पर आया है उसे अपने कर्मों का फल अवश्य मिलता है इसलिए प्रत्येक व्यक्ति का धर्म है वो सदा अच्छे कर्म करे